कभी सो के उठेना कभी उठे के सो न कि विधाता के हाथों का तुहें खिलोना कि विधाता के हाथों का तुहें खिलोना काया पुरा में जब हो जाएं माटी में सोएं फिर उठ जाएं ऐसे ही लेता है जल्म हजार लाल दुपटा मलमल का काया पुरा में जब हो जाएं माटी में सोएं फिर उठ जाएं ऐसे ही लेता है जल्म हजार लाल दुपटा मलमल का लाल दुपटा मलमल का पत्तो अजय कर साझ्वा दुपटा बीज कलीबन खिलता है दूसरा जीवन मिलता है बीज कलीबन खिलता है दूसरा जीवन मिलता है फिर हरी आती है सुखी डाली पीट का दिल से हिलता है फिर दिखिलाता है सपने हजा लाली दुपट्टा मलमलिका लाली दुपट्टा मलमलिका किल दुपट्टा म高श दुपट्टा में व्राइब का दुपट्टा म हमानी कि ममी ममी मैं अपनी फ्रेंड की घर जा रही हूं अच्छा किसकी चिठी है अमित की बैंगलोर से आ रहा है इंट्रव्यू के लिए अमित अरे बेटा वही जिसके साथ बच्पन में तुम लड़ जगड के सारा घर सर पर उठा लेती थी अच्छा वो डबू हाँ बेटा वही जो तुमारी ममी के रिष्टे के रिष रिष्टे का रिष्टे रिष्टा नहीं मिरी सगी मौसी के नन्दोई का सगहां हां मैं जांती हूँ ममी वही न जिसके साथ मेरा प 오यांना चाहति हो तुम अरे तो उसमें बुराइं क्या है नौजवान है खुबसूरत है पढ़ा लिखा है मेरे खानदान का है और आज के जमाने में भी इतना सीधा साधा है बस बस मम्मी पहले ही तो बताओ चिठी में क्या लिखा है लिखता है वो बॉम्बे एक इंटरव्यू के लिए आ रहा है और कुछ दिन हमारे पास रहेगा लिख रहा है मैं कैसे भूल सकता हूं कि मेरा बचपन आप लोगों के साय में ही गुजरा और ये आप लोगों का प्यार है जो मुझे बॉम्बे आने के लिए खीच रहा है अगर हमारा ही प्यार चला रहा है तो फिर इंटरव्यू लेटर की क्या ज़रूरती कभ भी आ सकता है लिखता है अन मत करना बेटा क्योंकि एक तो वह तुम्हारी ममी का बहुत ही करीब करिश्चिदार है अब तुम भी तो बड़ी हो गया होगा अब वह मुन्ना तो नहीं है उन्हीं बच्पन की यादों को तस्वीर की तरह दिल में बसाया मैं आठ साल गुजर गए तुम्हें देखे होग मैंने कितनी विचैनी से गुजा रहा है इसका अंदाजा तुम नहीं लगा सकते हैं पर अब मैं आ रहा हूँ इंट्रिव्यू के बाने सई तुमसे मुलाकात तो होगी है फिर मैं दिल खोलकर तुम्हें सब कुछ बता दूंग ममे क्या हुआ अनू बेटा क्या हुआ तुछ लाई क्यों तेरी तवे तु ठीक है ना ममे मैंने एक सपना देगा एक तुर्शूल उस पर बिजली कड़के मैं डर गए और मेरी आँख खुल गए अरे सपनों सो को डिरा थोड़ी करता है और कहा है बिजली देखो बार आसमन मिलकुल साफ है तारे चमकते हैं और फिर सपना तो सपना होता है कोई सच थोड़ी हो कोई सच है हलो फोन ठीक कर दिया आपने जी मैंने पूछा फोन ठीक कर दिया आपने मैं वो फोन अरे बेटा तू आ गया नहीं मैं अभी कहां आया हूँ मुझे तो इस रखता है कि मैं वापस चला जाओ और गंगा नहा कर रहा हूँ उसके बाद शायद एंट्री सही होगी यह कैसी बाते कर रहा है तू ज़रूर अनुने तेरे साथ कोई शैतानी की होगी क्यों रही अनु तूने डबू को नहीं पैचाना पैचाना क्यों नहीं ममी बिल्कुल ठीक से पैचान लिया फिर भी तू इसके साथ नाटक कर रही थी यह जानते हुए कि यह तुमारी सगी मौसी के नंदोई का सगा भा आज बरसों बात जिंदगी ने फिर एक बार हम दोनों को एक दूसरे के करीब ला दिया मैं कितना खुश हूँ इसका अंदाजा तुम नहीं लगा सकती है इस धड़कते दिल में ना जाने कितने अर्मान सजय हूँ रियली ज़रा तुमारे इन सपनों का ट्रेलर तो देखे वाई नॉट एक बड़ी प्यारी खुबसूरसी जगह हरे भरे मैदान पर फीली पहाड़ी और उसी जगह पर अंगूठी में जड़े नगीने की तरह खुबसूरा हमारा एक छोटा सा घर और उसमें रहते हैं तुम और मैं कि ना दिन का हूश ना रात की खबर बस लेकिन एक बात क्या हूं chiस चुटे से घर का नाम क्या ठखेगे का क्या नाव रखेंने अनू क्या हुआ गया कि तुमने मैंने कहा कि हम अपने घर का नाम क्या रखेंगे कौन से घर का कमाल हमने अपने सपनों के सारी धास्ताइग की सांस में शुना ना ली और एक आप है कि आपको कभी में कहीं खोजाती हूं तो ये बिमारी भी आपको कोई बात नी अब हम आ गए हैं और हम आपको कभी खोने नहीं देंगे वाँ भी वाँ घर में डबू क्या है खाने का स्वार अच्छा हो गया पर इदर तो देखी जिसके लिए खाना बनाया वो तो पैक अप कर रहा है अरे ये क्यों हो भाई बस हो गया क्या दबू बेटे थोड़ा और ल क्यों जी कैसा लगा कैसा है ठीक है चानती हो बेटी तुम्हारी मम्मी अंदर ये अंदर कुछ प्लान कर रही है तुम्हारे और डबू के बारे में दरसल चाहती है कि तुम दोनों एक दूसरे को देख लो परक लो ताकि वह आगे कारवाय शुरू कर सके है ओ तो यही बात है प्रॉब्लम सोच नहीं पर मैंने सोच लिया है इस बार अनु के बर्दे पर अमित और अनु की सगाई कर देंगे और अगले साल शादी आंटी के तो कमाल कर गी आंटी जिन्दाबाद कि जिस सपने को लेकर में बंबई आया था वो पूरा हो जाएगा अनु मेरी हो जाएगी उम्रभार के लिए कर दो दे सरादा आंटी लो चानती हो कल रात को मुझे नीन नहीं आए क्यों खुशी के मारे कैसे खुशी अब बनो मतंदी कल रात को मैंने सब सुन लिया था हम दोनों के सपनों और अर्मानों पर अंकल अंटी के फैसले की मोहर लग गई बस अब तो चट मंगनी और पड़ पया अम सो है अरे अरे सब्सक्रों करो अमित सब्सक्राइब और सब्सक्राइब नहीं होता नूं बच्पन से जवानी तक का यह सफर मैंने बहुत बेचैनी से टै किया है काश तुम्हें इसका जरा विन्हतर का भी एहसास होता एहसास क्यों नहीं बच्पन की यादे मेरे दिल में अभी भी ताज़ा है अमित अगर यह सच है तो फिर यह तरसाना क्यों कि आओ नूं आज हम एक दूसरे के इतने करीब आजाये कि सारी दूरेया मिट जाएं यह क्या नूं मैं जितने तुम् मुझसे उतनी ही घंची चली आखिर बात क्या है मेरस्ट प्यार में कॉई कमी है क्या मुझे गलत मत समझ हूं अमित ऐसी कोई बात नहीं है लेकिन जब भी तुम मेरी करीब आते हो ना जने मुझे क्या आलने को जाता है heu अचन्रक्राब को जाती हो जो जाती हों गहां यहां पीछे पता नहीं कहां कभी कभी मुझे इसा लगता है यह हूं कर tragic यह मुझे ऊपधार को योकुत हाउस दाट अधाट अधाट मत हाउ नाशी आप जाट लूग अभी ते खेल रहे हो स्कोर क्या है तू वान यह शुट मोलता है है तू इच है तू इच है हाँ वो ठीक है तू बीच में आधा है ता ना मोम तू इच है मां वो क्या है कि जब यहार जाता तो रोने लगता है इसलिए मैं एक तोगे मैंसी जाने दे रहा हूं ताकि कुछ गेम में इंट्रेस्ट बना रहे हैं अच्छा ठीक है नास्ता तेयार है तुम लोग नीचे आँटी मेर लिए दूद रखेगा दुगला तिर्फ थैंक्यू वह केलते हैं अचानक अमर गया अमर अमर क्या हुआ बेटे बताने मां जब करसा अगया था ऐसा लग रहा है जैसे सब कुछ गुम रहा है मेरे साथ ऐसा को देफा हो चुका है लेकिन मैंने आपको कभी बताया नहीं कोई गोरा कोई धुन्द मेरी यादों में च्छाने लगती है मैं किसी नय जमीन नय आस्मान गे इस साथ चलने लगता हूं और उनी सब के बीच में मुझे कोई अपनी तरफ खिशने लगता है कैं और मैं ऐसामन से दूर होता चला जाता है कोई है जो दिखता है पर नहीं दिखता एक दुंदली दुंदली सी तस्वीर है मां एक दुंदली दुंदली सी तस्वीर है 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 को अरे है यह कर रहे हो मेरी तस्वीर कर निकाल रहे हो निकाल नहीं रहा सिर्फ एगां रहो पम्लार रहा हूं वह क्या हैं कि मैं इस तस्वीर को अपने दिल के फ्रेममि इसा जाना चाता हूं ओ, बाते करना तो कोई तुम से सीखे. बातें करने के लिए तो इस तस्वीर को अपने पास रखना चाता हूँ, अन्नू. तुम हर पल, हर वक्त तो मेरे साथ होती नहीं, और जब तक हम दोनों के बीच में ये फासला है, ये तस्वीर ही मुझ से बातें करेगी. मैं इस तस्वीर को अपने आप से कभी दूर नहीं होने दूँगा हमेशा अपने दिल के पास रखोंगा तुमने रख तुली तस्वीर हमारी लेकिन लेकिन क्या नू लेकिन कहीं ऐसा नहों कि जिस तरह मौसम बदलता है उसी तरह यह तस्वीर भी अपना रंग बदल दे यह तुम कह रहे या लोग मैं नहीं ऐसा लोग कहते हैं लोगों की छोड़ों और जो मैं कहता हूं वो से लोग मौसम चाहे जितने ही रंग बदलता है लेकिन हमारे प्यार की तस्वीर के रंग कभी नहीं बदलेंगे तुमने रग दूली तस्वीर हमारी तुमने रग दूली तस्वीर हमारी परेन हो के जीस तरह मौसम बदलता है वैसे ही तुमको भी दीखो रंग बदलते हैं तुमने रग दूली तस्वीर हमारी तुमने रग दूली तस्वीर हमारी परेन हो के जीस तरह मौसम बदलता है वैसे ही तुमको भी दीखो रंग बदलते हुए हम ने रग दूली तस्वीर हमारी तुमको भी दीखो रंग बदलते हुए तस्वीर हमारी तुमको भी देखा है रंग बदलते हुए तस्वीर हमारी व näशना व थे बदलते हैं करिशाद रहे काश कल्ब याद रहे बात तो जब है जाने जहां ध्यान मेरा मेरे बाद रहे बरता बैठे हो तक दीर हमारी ही हमने रखतो ले तस्वीर तुम्हारी पर यूँ भी है के जिस तरह आसम बदल ला है तस्वीरों को भी देखा है दंग बदलते हुए करिश सम्हारी है जिस झाल रहे बात एंग। तुम जैसे इन राहों में कितने चले और छूट गए कितने असीनों के वादे दिल की तरह से तूट गए काश न तूटे रंजीर हमारी तुम मेरा दूली तस्वीर हमारी पर ये नहों के जिस तरा मासं बदलता है वैसे ही तुम को भी देखों रंग बदलते हुए हमने नकटोली तस्वीर तुमारी पर यूं भी है के जिस तरा मासं बदलता है तस्वीरों को भी देखा है रंग बदलते हुए हमने तरा मासं बदलते हुए रात के 11 बज गए अन्व भी तक नहीं आई आज आएगी कौन सी अकेली गई है अमीद भी तो साथ गया है लगता है तुम्हारे रिष्टे के रिष्टेदार के साथ हमारी बेटी काफी घूल मिल गई है क्यों नहों वो मेरी सगी मौसी के नंदोई का सगा भांजा है अब तो लगता है सिर्फ सगाई नहीं शादी भी मेरी मर्जी से होगी और जितनी जल्दी मैं चाहूंगी लगता है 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 अनू लगता है मेरा सब कुछ वहाँ है मुझे ही वहाँ ले चलो लगता है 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 लगता है